सो हेलो गाइस, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमने टॉप 1000 MCQs की सीरीज स्टार्ट की है फॉर UPSC Prelims 2021 के लिए। ठीक है गाइस, आज का जो हमारा पार्ट रहने वाला है वो रहने वाला है टोटली Current Affairs के ऊपर, राइट। आज का पार्ट जो है Current Affairs के ऊपर रहेगा, जिसके रिलेटेड हम 10 क्वेश्चंस जो हैं वो कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। That consider the following statements in context of water plus city of India. ठीक है, water plus city of India के बारे में बताना है आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, सही है। ठीक है, सो पहली स्टेटमेंट बोलता है कि that Bhopal has been declared as the first water plus city of India. ठीक है, कि भोपाल को जो फर्स्ट वाटर प्लस सिटी जो है वो डिक्लेयर किया गया है इंडिया की। ठीक है, और ये जो the cities are certified as water plus by the ministry of Jal Shakti under the Swachh Survekshan survey. ठीक है, कह रहा जो cities the cities are certified as a water plus by the, किसके द्वारा सर्टिफाइड किया जा रहा है? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। ठीक है, under the Swachh Survekshan survey. So आपने बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो water plus city of India के रिगार्डिंग करेक्ट है इन दोनों में से। ठीक है, वो A only, two only, both one and two, neither one और टू। बताइए। देखिए गाइस, अगर आपने कंसेप्ट सुना है, इसके बारे में थोड़ा बहुत आपने पढ़ा है, तो आपको पता होगा दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो क्या है, गलत हैं। ठीक है, सो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर नाइदर वन और two, that is option number D. ठीक है, अब देखिए क्यों, देखिए भोपाल को नहीं डिक्लेयर किया गया है, किसे डिक्लेयर किया गया है? इंदौर को। ठीक है, so Indore has been declared as the first water plus city of India. ठीक है, और ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति द्वारा सर्टिफाइड नहीं किया गया, ये किसके द्वारा सर्टिफाइड किया गया है? Ministry of ministry of housing and urban affairs. ठीक है जी, कौन है? Ministry of housing and urban affairs. ठीक है, सो पहली स्टेटमेंट भी हमारी गलत है, दूसरी स्टेटमेंट भी हमारी गलत है। ऑप्शन सही क्या आ जाएगा? Option number D, neither one और टू, राइट। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, रिसेंटली द इंडियन पीएम, ठीक है, जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने लॉन्च किया है new project at the historic Somnath temple. ठीक है, सो आपने बताना है इस टेम्पल के रिगार्डिंग सही सॉरी इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। ठीक है, इन दोनों में से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? Somnath temple stands at the shore of the Arabian Sea in Gujarat state. The temple is dedicated to Lord Vishnu. ठीक है, तो बताइए one only, two only, both one and two, neither one और टू। बताइए कौन सी स्टेटमेंट गलत है इन दोनों में से।
देखिए गाइस, जो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है वो है option number B, that is two only. Second statement जो गलत है, पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सोमनाथ टेम्पल जो है वो कहाँ है? At the shore of the Arabian Sea in Gujarat state, ठीक है। बट टेम्पल जो है वो लॉर्ड विष्णु जी को डेडिकेटेड नहीं है, वो किसको है? लॉर्ड शिवा को, ठीक है। सो सेकंड स्टेटमेंट हमारी गलत होगी। सो सही आंसर क्या आ जाएगा? Option number B two only, right. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। देखिए रिसेंटली, रिसेंटली क्या था, ये जो किन्नौर है ये न्यूज़ में था। सो आपने बताना है कि इन चारों में से कौन सी स्टेट में किन्नौर है, ठीक है, बताइए। देखिए किन्नौर जो है मैं बता देता हूँ ये क्यों था न्यूज़ में, क्योंकि बेसिकली अभी रिसेंटली जो है लैंडस्लाइड वगैरह हुई है, ठीक है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग घायल हुए हैं, काफ़ी लोगों की डेथ भी हुई है, ठीक है। सो आपने बताना है कि ये जो किन्नौर जगह है जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में थी, ये कौन सी स्टेट में है, ठीक है। अगर आप चारों में से किसी भी स्टेट में रहते हैं, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, सबको पता होगा किन्नौर कौन सी स्टेट में है, राइट। और अगर आप current Affairs भी पढ़ रहे हैं, अगर आप न्यूज़ वगैरह देख रहे हैं, सबको पता होगा। गाइस इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो है option number C, Himachal Pradesh, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में है ये किन्नौर, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। चलिए कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहाँ पे पांच स्टेट्स दी गई हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा। आपने बताना है कि ये नागालैंड के साथ कौन सी जो स्टेट है बॉर्डर शेयर करती है, ठीक है। नागालैंड के साथ इन पांचों में से कौन सी स्टेट जो है वो बॉर्डर शेयर करती है, सो आपने बताना है। One, two and three, one, two and four, one, two and five या ऑल ऑफ द अबव, बताइए। देखिए गाइस इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो है option number B, that is Assam, Arunachal Pradesh and Manipur, ठीक है। ये तीनों की तीनों जो है वो बॉर्डर शेयर करती हैं। अगर मैं अरुणाचल प्रदेश की बात करूं तो ये बॉर्डर शेयर करती है नॉर्थ ईस्ट से, ठीक है। अगर मैं मणिपुर की बात करूं तो ये करती है साउथ से, ठीक है। अगर मैं असम की बात करूं तो ये करता है, करती है वेस्ट से, ठीक है। और अगर मैं ईस्ट से बात करूं तो कौन है? म्यांमार, राइट। सो याद रखिएगा, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश आपकी नॉर्थ ईस्ट से आ गया, असम आपकी वेस्ट से आ गया, ठीक है, मणिपुर आपका साउथ से आ गया, ठीक है। सो वन, टू और फोर जो है वो इसका सही आंसर है, ठीक है, that is option number B. Question number five देखते हैं। Financial stability report is released by which of the following, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आपने बतानी है कि इन चारों में से कौन रिलीज करता है। Reserve Bank of India, Ministry of Finance, World Economic Forum या नीति आयोग।
अगर आपने पढ़ा है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट के बारे में तो आपको पता होगा इसका सही आंसर है वो है option number A, that is Reserve Bank of India, right. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। देखिए Bretton Woods twins institution often seen in news refers to, ठीक है, ब्रेटन वुड्स सिस्टम में दो इंस्टीट्यूशन बनाए गए थे, ठीक है। सो आपने बताना उन दो इंस्टीट्यूशन का क्या नाम है। पहला है North Atlantic Treaty Organization and UNSC, that is United Nation Security Council. क्या ये दो इंस्टीट्यूशन थे, या फिर World Health Organization and World Trade Organization, या फिर World Bank and World Trade Organization, या फिर World Bank and International Monetary Fund, ठीक है। सो बताइए। देखिए अगर आपने ब्रेटन वुड्स सिस्टम के बारे में पढ़ा है तो आपको पता होगा कि कौन से दो इंस्टीट्यूशन जो हैं वो उस टाइम पे बनाए गए थे, जो न्यूज़ में भी अक्सर रहते ही रहते हैं, ठीक है। बताइए। देखिए गाइस बहुत इजी सा आंसर है इसका, वो है option number D, World Bank and International Monetary Fund, ठीक है जी। देखिए आपने पढ़ा होगा इन दोनों के बारे में, आई होप आपने पढ़ा होगा, ठीक है। आईआर में भी आप पढ़ेंगे जब इंटरनेशनल रिलेशन होंगे उसमें भी आप ये चीज़ें पढ़ेंगे, या नॉर्मली आप पढ़ते भी रहते होंगे कि वर्ल्ड बैंक ने लोन दिया, आईएमएफ ने लोन प्रोवाइड किया, या जो भी चीज़ें, राइट। सो ऑप्शन सही जो इसका रहेगा वो है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। देखिए कुछ अमेंडमेंट्स दी हैं, आपने बताना है कि कौन सी अमेंडमेंट जो है वो करेक्टली मैच्ड है, ठीक है। चलिए कहता है जो वन जीरो वन अमेंडमेंट है वो है ईडब्ल्यूएस से, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन रिजर्वेशन से। वन जीरो सेकंड अमेंडमेंट है वो है जीएसटी लॉ से रिलेटेड, और वन जीरो थर्ड अमेंडमेंट है वो है NCBC, that is National Commission for Backward Classes constitutional status से रिलेटेड। सो आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। क्या वन जीरो वन अमेंडमेंट हुई थी वो ईडब्ल्यूएस के लिए थी, या one zero second amendment GST law के लिए थी, और one zero third amendment NCBC के लिए थी। सो बताइए, one only, one and two, one and three and none of the above. बताइए। देखिए गाइस बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं ये, ठीक है, याद रखिएगा। और इसका जो सही आंसर है वो है नन ऑफ the above, ठीक है। तीनों की तीनों जो हैं वो गलत हैं, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं जो वन जीरो वन अमेंडमेंट थी, ठीक है, वो किस चीज़ से रिलेटेड थी? जीएसटी लॉ से रिलेटेड, राइट। वन जीरो सेकंड अमेंडमेंट थी वो थी एनसीबीसी से रिलेटेड, राइट। और वन जीरो थ्री थी वो किससे थी? जो टेन परसेंट रिजर्वेशन दी गई थी किसे? इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को, ठीक है। तो याद रखिएगा वन जीरो वन जीएसटी से थी, वन जीरो सेकंड अमेंडमेंट एनसीबीसी थी, थी और वन जीरो थर्ड अमेंडमेंट जो थी वो किससे थी? ईडब्ल्यूएस से थी, ठीक है। सो तीनों की तीनों स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत मैच है, right. So none of the above जो है इसका सही आंसर रहेगा। Consider the following statement in the context of recently notified Plastic Waste Management Amendment Rules 2021, ठीक है। सो रिसेंटली जो है Plastic Waste Management Amendment Rules 2021 जो नोटिफाई किए गए हैं, आपने बताना है कौन सी स्टेटमेंट जो है इसके रिगार्डिंग इनकरेक्ट है, गलत है, ठीक है। The rules have been notified by the Ministry of Urban Development, कह रहा है कि जो रूल्स हैं वो नोटिफाई किए गए हैं by the Ministry of Urban Development, and the rules prohibit all plastic items which have low utility and high littering potential by 2022।
बताइए कौन सी स्टेटमेंट गलत है? One only, two only, both one and two, neither one nor two. देखिए गाइज, इसके रिगार्डिंग दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो गलत हैं, तो option C both one and two जो है इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट के द्वारा नोटिफाई नहीं की गई है। किसके द्वारा नोटिफाई की गई है? Ministry of, ministry of environment forest and climate change. ठीक है जी, किसके द्वारा नोटिफाई की गई है? Ministry of environment forest and climate change के द्वारा जो है ये नोटिफाई की गई है। दूसरी स्टेटमेंट कह रहा है the rules prohibit all plastic items, not all plastic items but the rules prohibit identified single used plastic items which have low utility and high littering potential by 2022। ठीक है जी, सो दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या होगी हमारी, गलत होगी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, बोथ वन एंड टू। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। With respect to the Chenab river consider the following statement. ठीक है, चिनाब रिवर के बारे में बताना आपने कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। River Chenab is formed by the union of two headwaters Chandra and Bhaga in the Himachal Pradesh and Chenab river, sorry Chenab meets river Sutlej in the Indian state of Punjab. ठीक है, कहता है ये दो से, अ, बनती है, चंद्र और भागा से, और दूसरा कह रहा है कि चिनाब रिवर जो है वो सतलुज को जाके मिलती है कहाँ पे, इंडियन स्टेट ऑफ पंजाब में। सो बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, one only, two only, both one and two, neither one nor two. देखिए गाइस, बहुत इजी सा क्वेश्चन है और बहुत इजी सा आंसर है। इसका सही आंसर रहने वाला है option number A one only. ठीक है, पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, दूसरी स्टेटमेंट गलत है। Chenab meets river Sutlej in Pakistan, not in Punjab. ठीक है, तो पाकिस्तान में मिलती है, तो दूसरी स्टेटमेंट गलत होगी, पहली स्टेटमेंट सही है। So option A one only is the right answer. आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। ठीक है, यहाँ पे तीन टाइगर रिजर्व के नाम दिए गए हैं, आपने बताना है इनमें से कौन सा टाइगर रिजर्व जो है वो अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है, so one only, three only, one and three, one and two. बताइए, बहुत ईजी है ये क्वेश्चन भी, अगर आपने पढ़े हैं टाइगर रिजर्व्स के बारे में मेन मेन, सो आपको पता होगा कि कौन सा इन तीनों में से जो है वो अरुणाचल प्रदेश में है। क्या पहला है या तीसरा है या पहला तीसरा है या पहला दूसरा है। ठीक है गाइस, देखिए इसका सब सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, जो पखोई टाइगर रिजर्व है वो कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश में। सो ऑप्शन बी जो है थ्री ओनली इसका सही आंसर है। अगर मैं पहले टाइगर रिजर्व की बात करूँ सो ये है मिजोरम में, राइट, कहाँ है, मिजोरम में। अगर मैं सेकंड, अ, इसकी बात करूँ तो ये कहाँ है, सेकंड टाइगर रिजर्व ये है हमारा वेस्ट बंगाल में। ठीक है जी, पहला मिजोरम में आ गया, दूसरा वेस्ट बंगाल में आ गया, और जो तीसरा बचा ये कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, सो ऑप्शन बी जो है इसका थ्री ओनली वो सही आंसर है। ठीक है, सो आई होप आपको आज की जो टेन क्वेश्चंस है वो अच्छे से समझ आए होंगे। ठीक है, क्वेश्चन ज़रूरी हैं, ठीक है। आपको पता है टाइगर रिजर्व हो गया या कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होगी, इंस्टीट्यूशंस हो गए, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी वजह से Current Affairs में इंक्लूडेड थे, इसलिए मैं ये क्वेश्चन जो है मैंने यहाँ पे कवर किए हैं, ठीक है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करिएगा, नहीं आई है पसंद कोई दिक्कत नहीं है, डिसलाइक करिए, बट एटलीस्ट बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि क्या चीज़ समझ नहीं आई, ठीक है। सो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर।